नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। सबसे पहले अगर हम हथेली पे नजर डालते हैं तो यहाँ पे देखिएगा इनकी जो मस्तिष्क रेखा है इस प्रकार से एक सुंदर रूप में यहाँ पे आ रही है और चंद्रमा का इसमें सीधा प्रभाव पड़ रहा है और अंत में ये दो भागों में विभक्त हो रही है। इसका मतलब है कि बौद्धिक स्तर आपका बहुत अच्छा है, आप क्रिएटिव हैं और जिस प्रकार से आपकी हथेली की आकृति एक आयताकार है और मस्तिष्क रेखा इस प्रकार से घूम के चंद्रमा की ओर आ रही है, ये जीवन काल में बहुत अच्छी यात्राओं को देता रहेगा। आप जीवन काल में बहुत अच्छी यात्राएं करेंगे, लंबी और हवाई यात्राएं करेंगे, जिससे जीवन में मन मस्तिष्क आपका जो है एक बेहतरीन रहेगा, उत्साह से भरा रहेगा, ठीक है ना। अब ये बताता है कि चंद्रमा का अभी बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है तो प्रायो बहुत ज्यादा सोचने लग गए हैं आप। ज्यादातर आप हमेशा कल्पनाओं में डूबे रहते हैं और कभी-कभी आपका जो मन है वो भी एकाग्रचित कम हो पा रहा है, लेकिन बहुत बड़ी सफलता आने वाले समय में आप प्राप्त करने वाले हैं, ये इसकी सूचना दे रहा है। और देखिएगा अंत में दो भागों में बंट रहा है ये मस्तिष्क की रेखा। इसे बहुत अच्छा और बहुत शुभ चिन्ह माना जाता है, क्योंकि ऐसा जो व्यक्ति होता है कई क्षेत्रों से धन कमाने का प्रयास करता है और समय आने पर वो सफल भी होगा, ये यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। दूसरी बात हथेली में जो मुख्य है, आप देखेंगे जो इनकी जीवन रेखा है और मस्तिष्क रेखा है उसके बीच में एक बड़ा सा ज्वाइंट दिखाई दे रहा है, ज्वाइंट बना हुआ है। इसका सीधा सीधा मतलब है कि आप अपने जीवन काल में एक प्रेशर के ऊपर बहुत ज्यादा रहेंगे, आपके ऊपर पारिवारिक जिम्मेवारियां बहुत रहेंगी। आप स्वच्छंद तो उड़ना चाहेंगे, लेकिन कुछ एक जिम्मेवारियां या कुछ एक चीजों के कारण स्वतंत्र रूप से नहीं उड़ पाएंगे। मानी एक जिम्मेवार व्यक्ति हैं और अपनी जिम्मेवारियों का निर्वहन बखूबी करेंगे, ये बहुत अच्छी चीज है। तीसरी बड़ी चीज देखिएगा हथेली में, यहाँ पे आपकी जीवन की रेखा, जीवन की रेखा अंत में दो भागों में यहाँ पे विभक्त हो रही है इस प्रकार से। अगर आप देखेंगे, मैंने ज्यादा अच्छा यहाँ पे ये ये अगर देखेंगे इस प्रकार से जीवन की रेखा यहाँ पे दिखाई दे रही है। अगर हम ध्यान से देखें इस प्रकार से बन रही है तो इसको दुमुखी भी कहते हैं। इसका मतलब है, देखिएगा ये प्रैक्टिकल रूप में है और खास करके आपके इसमें केतु में भी मणिबंध में भी दो रेखाएं हैं और ये ज्वाइंट है। इसका लक्षण मैं बताता हूं। ये प्रैक्टिकल रूप में जिसके हाथ में होता है उसके जीवन में यही चीज घटित होती है। अभी तक का जो मेरा रिसर्च है, अनुभव है, जितनी हथेलियों का मैंने विश्लेषण किया है, एक अपने जन्म स्थान से दूर ऐसा व्यक्ति उन्नति करता है, कामयाबी को हासिल करता है, जन्म स्थान में रहकर एक सामान्य व्यक्ति बन के रह जाता है। या तो वो देश के किसी और क्षेत्र में जो है विकास करता है या विदेशों में ऐसे लोग बहुत अच्छी कामयाबी को हासिल करते हैं। ठीक, दूसरा, जब यहाँ पे दो लाइनें हों और यहाँ पे ज्वाइंट हो तो ऐसे लोगों का जो प्रारंभिक जीवन होता है, कुछ लोगों का पैंतीसवें वर्ष तक का, कुछ का अड़तीसवें वर्ष तक का और कुछ का चालीसवें वर्ष तक का। तो यहाँ पे थोड़ा सा चालीसवें वर्ष तक का स्थिति अभी दिखाई दे रही है कि थोड़ा सा संघर्ष भी रहेगा, थोड़ा सा हल्के रूप में उतार चढ़ाव भी आएंगे। और अगर आप जल्दबाजी में भावनाओं के वशीभूत होकर और जो है उतावलेपन में कोई बड़ा निर्णय लेते हैं तो ये संघर्ष भी देगा और अस्थिरता भी देगा। तो इन चीज़ों से बच के रहें, ठीक है ना। लेकिन ये प्रारंभिक दौर गुजरने के बाद जैसे आपकी हथेली में दिखाई दे रहा है, आप बहुत अच्छा लग्जरी जीवन जिएंगे, ऐश्वर्य की प्राप्ति करेंगे, आप तरक्की बड़ी लेवल की पाएंगे, बहुत बड़ी लेवल की तरक्की और धन। आप अपने करियर को बहुत ऊंचाइयों पे ले जाएंगे, ये निश्चित तौर पे दिखाई दे रहा है। ठीक, दूसरी बात, अपने बलबूते पे अपने जीवन काल में सफल होंगे, ये आपकी हथेली में स्पष्ट दिख रहा है। आप कहाँ पे दिख रहा है? आप सवाल तो करेंगे ना, पंडित जी आप कह रहे हैं कि अपने बलबूते पे सफल होंगे, लेकिन कहाँ पे रेखाएं हैं? और पूछना भी चाहिए, ठीक है ना। यहाँ पे देखो, ये इसको केतु का क्षेत्र कहते हैं, ठीक है ना। और केतु को ज्योतिष में मोक्ष का कारक कहा जाता है, मुक्ति को देने वाला सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है ये। ये आपकी जानकारी के लिए बता रहा हूं मैं, वैसे कोई ज्यादा नहीं बताता है। और दूसरी बात, ये आपके कलेक्टिव कर्माज को दिखाता है, जो पूर्व जन्म के पुण्य कर्म हैं उसको दिखाता है, वो कब उदय होंगे। और उसका संबंध शुक्र से भी होता है, बृहस्पति से भी होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे शुक्र से ज्यादा है। इसका मतलब क्या है कि जीवन काल के 40 के बाद आप अपने जीवन काल में अपनी ग्रोथ को आगे बढ़ाना शुरू कर लेंगे।
ठीक है ना। और बयालीसवें वर्ष में अचानक बहुत बड़ी तरक्की आपको मिलेगी, अचानक ही। उसका भी मैं चिन्ह बताता हूँ। पहले इसको ये बताता है कि व्यक्ति अपने बलबूते पे अपने जीवन काल में सफल होगा और वो कामयाबी उसकी बड़े स्तर की होगी। ठीक, दो रेखाएं हैं, स्पष्ट है, बहुत अच्छा है। लेकिन प्रारंभिक दौर थोड़ा संघर्षों से युक्त रहता है। अब यहाँ पे अंत में देखेंगे तो हल्के रूप में मछली का चिन्ह भी इसको माना गया है। मछली ही है, चाहे कोई शंख का कहे, पत्ते का कहे, लेकिन नहीं, मछली का चिन्ह है। और हमारा सामुद्रिक विज्ञान प्रमाण देता है, वो बताता है कि यस्य हस्ते मत्स्य रेखा कर्म सिद्धिश्च जायते धनाढ्यस्तु सो विज्ञेयो बहु पुत्रो न संशयो। जिसकी हथेली में कहीं पर भी मछली का चिन्ह हो, वो हथेली की जो पॉजिटिव ऊर्जा है, सकारात्मक ऊर्जा है, उसको बढ़ा लेता है। और जिस ग्रह पे बैठता है उस ग्रह के गुणों में वृद्धि करके, उसके ग्रहों के गुणों में दुगना वृद्धि करके व्यक्ति के अंदर उन गुणों को समाहित कर लेता है और उसका फायदा व्यक्ति को मिलता है। अब ये है केतु पे बना हुआ। केतु मैंने पहले बोला धर्म अध्यात्म का ग्रह है, रिसर्च का ग्रह है और आपके कलेक्टिव कर्माज का ग्रह है, आपकी यात्राओं का ग्रह है, आपकी पैतृक संपत्ति का ग्रह है। इसका मतलब क्या है कि जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी आप धार्मिक और आध्यात्मिक प्रवृत्ति के इंसान बन जाएंगे। आपके अंदर एकाएक जो है आध्यात्मिक प्रवृत्ति आनी शुरू हो जाएगी और आप धर्म कर्म की तरफ ज़्यादा ध्यान देना भी शुरू कर लेंगे। दूसरी बात, आपको निश्चित रूप से यात्राओं का बेहतरीन लाभ मिलेगा, जिससे मन प्रसन्न रहेगा और जीवन में खुशनुमा माहौल बना रहेगा। तीसरा बात आप देखिएगा, ये दृष्टिगोचर कर रहा है आपके बृहस्पति को। बृहस्पति क्या है? ज्ञान, आपकी नॉलेज। ये आपको बहुत बड़े नॉलेजेबल इंसान बनाएगा। ज्ञान आपके अंदर कूट कूट कर रहेगा, किसी खास चीज के बारे में बहुत बड़ी नॉलेज आपको रहेगी। आपके सवाल पे भी आता हूं मैं मुख्य, ठीक है ना। अब एक बहुत बड़ी चीज को देख लेते हैं, फिर मैं जो है आपके सवाल पे आता हूं। एक चीज और उभर रही है, फिर बड़ी चीज को देखते हैं। ये आपका चंद्रमा है। अब चंद्रमा की अगर स्थिति वर्तमान में देखें तो संतुलन अवस्था में नहीं है, संतुलित नहीं है। यहाँ पे ये उठा हुआ है, यहाँ पे ये उठा हुआ है, यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा दबा हुआ है। तो और ढाई वर्षों तक आपके जीवन में इसका प्रभाव यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। ढाई वर्षों तक ये कहीं ना कहीं आपके मन को गड़बड़ रखेगा, मानसिक परेशानी भी दे सकता है और कई बार बहुत ज़्यादा आपको भावुक बनाएगा या इमोशनली परेशान कर सकता है, इसकी संभावना ज़्यादा है। कभी-कभी आपका मन कमज़ोर हो सकता है, मन अच्छा नहीं रहेगा, मन भटक सकता है, मन व्याकुल हो सकता है, मन उचाट हो सकता है, काम में मन नहीं लग सकता है। काम यहाँ कर रहे हैं लेकिन अनबने मन से कर रहे हैं, ध्यान कहीं और गया हुआ है और मन से जुड़ा हुआ है सीधा हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। अगर ये ज़्यादा दब जाए या ज़्यादा जो है खराब स्थिति में आ जाए, बैलेंस स्थिति में ना हो, तो क्या हो जाता है, व्यक्ति को पेट की दिक्कतें आनी शुरू हो जाती हैं। ऐसे में या तो व्यक्ति माँ से दूर रहता है या माँ के साथ मतभेदता रहती है या माँ को लेके कहीं ना कहीं चिंताएँ भी रहती हैं। और ये बहुत ज़्यादा जो है बैलेंस ना रहे, संतुलित ना रहे, असंतुलन की ओर ज़्यादा बढ़े, तो नींद आने में भी व्यक्ति को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो इस पे आपको विशेष ध्यान देना है, ये खराब स्थिति में है। तो चंद्रमा को कैसे ठीक करना है, मैं एक उपाय दूँगा ऑडियो के माध्यम से, उस प्रकार से आप ठीक करें। ठीक, अब एक बहुत बढ़िया चीज आपकी हथेली में उभर रही है, आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे से एक रेखा उभरती हुई जा रही है, अभी पूर्ण नहीं हुई, अभी इसको कम से कम साढ़े तीन वर्ष लगेंगे। वो भी तब अच्छी होगी जब आप दिव्य ध्यान योग क्रिया करेंगे। एक प्रकार का प्राणायाम है, योगा है और मेडिटेशन है, ये करना आपके लिए बहुत जरूरी है और साथ में चंद्रमा का उपाय भी। अब इस रेखा का फल क्या मिलेगा, ये रेखा बता रहा है कि देश ही नहीं विदेश तक आपकी कीर्ति फैलेगी। ये रेखा अगर प्रबल हो गई तो यानी दूर देश तक आपका सम्मान बढ़ेगा। इसका मतलब है कि आप कोई ऐसे काम करेंगे जिसके कारण अपने ही देश नहीं वरन विदेश तक आपकी कीर्ति फैलेगी। ये बहुत अच्छी चीज है, ये निश्चित तौर पे मैंने प्रबल फल देता हुआ दिखाई दे लोगों के हाथों में देखा है, तो इसने प्रबल फल दिया है। ठीक, अब यहाँ पे एक चीज बहुत बड़ी आपकी हथेली में आ रही है। यहाँ देखिए, ये आपका अंगूठा है। ठीक, अब इस अंगूठे में देखेंगे तो इस प्रकार से जो है दो रेखाओं का आगमन हो रहा है और यहाँ पे आपकी करियर और धन की रेखा निरंतर अच्छी स्थिति में ऊपर की ओर जा रही है। इसका मतलब है कि लगभग बयालीसवें वर्ष में या उसके थोड़ा बाद भी हो सकता है, लेकिन वैसे बयालीसवें वर्ष में इसकी गणना आ रही है कि आपको अपने जीवन में अचानक बहुत बड़ी तरक्की मिलने वाली है। ये चीज अचानक जीवन में तरक्की को दिखा रही है। धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, सभी चीजों में ये बढ़ोतरी कर लेगा। और छोटी-मोटी बढ़ोतरी नहीं, बड़े लेवल की बढ़ोतरी। इसके बाद जब ये राजयोग आपका लक्ष्मी नारायण अखंड राजयोग आपका उदयमान स्थिति में आएगा तो आप निर्धन नहीं रहेंगे, आप गरीब नहीं रहेंगे, लेकिन धीरे-धीरे आपके अंदर ईगो प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाएगी। इससे थोड़ा आपको संभल कर चलना है, क्योंकि ऐसे में आप धार्मिक भी बहुत ज्यादा होंगे, धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, दान पुण्य से संबंधित चीजों में ये अच्छा दिखा रहा है और धन के लिए ये योग बहुत शानदार दिखाई दे रहा है। बयालीसवें वर्ष से ये व्यवसाय में सफलता दिखा रहा है, व्यवसाय इत्यादि चीजों को और विशेष प्रकार की सफलता को भी ये दिखा रहा है 42 ईयर से। लेकिन उससे पहले क्या है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये हड्डी निकल चुकी है। इसका मतलब है कि आपके अंदर नॉलेज बहुत अच्छा है, ब्रिलियंट नॉलेज है आपके अंदर, लेकिन जल्दबाजी में भावनाओं के वशीभूत होकर और उतावलेपन में अगर आप निर्णय लेते हैं तो जीवन काल में आपको संघर्ष का मुंह देखना पड़ेगा, धन हानि बहुत ज्यादा हो जाएगी। और इकतालीसवें वर्ष से पहले, वैसे तो बयालीसवें वर्ष से है, लेकिन इकतालीसवें वर्ष से पहले आपको व्यवसाय बड़ा सोच समझकर करना है। अगर ना करें, अगर नौकरी ही करें आप बयालीसवें वर्ष तक या इकतालीसवें वर्ष तक, तो आपके लिए वो बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन कभी भी आप अपने जीवन काल में अगर व्यवसाय करते हैं, व्यापार करते हैं, अपना काम करते हैं, तो पार्टनरशिप में कभी भी ना करें। ये नुकसान को दिखा रहा है। पार्टनरशिप नहीं है आपकी हथेली में। वैसे इकतालीसवें वर्ष से पहले, 41 ईयर से पहले व्यवसाय भी नहीं है, अपना काम नहीं है, नौकरी बहुत अच्छी चलेगी, ठीक। और एक बात का ध्यान रखना, खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा।
खासकर जीवन में बड़े रूप में जिस प्रकार के आपके ख्वाब हैं, जिस प्रकार आप सोचते हैं, धन कमाने की स्थिति लेट आ रही है। बयालीसवें वर्ष से आपके जीवन में स्थितियाँ बहुत अच्छी स्थिति में आ रही हैं और फिर आपका बुढ़ापा छप्पन वर्ष की आयु के बाद भी आपका बहुत ही अच्छा समय यहाँ पे नजर आ रहा है। आपके सवाल का आंसर भी हो गया है, ठीक है, और हमारा विश्लेषण भी हो गया है। अब एक चीज और देखें, फिर फटाफट आपके हथेली को बढ़िया ढंग से देखते हैं। एक तो देखिएगा अपनी हृदय रेखा, देख रहे हैं आप, यहाँ पे देवगुरु बृहस्पति का सीधा सीधा प्रभाव पड़ रहा है और यहाँ पे स्पष्ट तरीके से विष्णु तिलक बन रहा है, ठीक। अब बृहस्पति क्या है? बहुत अच्छी चीज है, आपका धन वो है, आपका परिवार है, आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा है, आपके अंदर की नॉलेज है, ठीक है ना, और आपके अंदर इष्ट कृपा है, आपका आभा मंडल है, ये सब बृहस्पति है, ठीक। अब आपकी जीवन रेखा कहीं ना कहीं बृहस्पति से प्रभावित हो रही है। ये आपके व्यक्तित्व में कुछ चीजें डाल रही हैं। क्या चीज? सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व रहेगा और अच्छे नॉलेज रहेगी, बुद्धिमान रहेंगे, तेजस्वी रहेंगे। प्रेम के मामले में भी आप बहुत अच्छे इंसान हैं, दिखावे के लिए प्रेम नहीं करते, जिसको भी प्रेम करते हैं अपने हृदय की गहराई से प्रेम करने वाले हैं और अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व आपका है। लेकिन स्वाभिमानी भी है और स्वाभिमान में कई बार अभिमान का पुट भी आएगा ही आएगा, लेकिन उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, दिक्कत नहीं है। पूर्णतः विश्वासी है, विश्वास किया जा सकता है, ऐसा व्यक्तित्व आपका है। निर्मल हृदय का व्यक्तित्व। आपको मान, पद, प्रतिष्ठा और नौकरी करेंगे कि तो आगे चलकर ऊंचे पद की प्राप्ति होगी, इसमें कोई शंका नहीं है। एक चीज और है आपके जीवन में, इस के कारण, बृहस्पति और इस रेखा के कारण, आप चाहे अपने जीवन काल में जिस भी प्रकार से हो, चाहे आप व्यापार करें, चाहे आप नौकरी करें, चाहे कोई और भी काम करें, समाज में एक अच्छा और बहुत शानदार जीवन व्यतीत करते हुए दिखाई देंगे। अब यहाँ पे विष्णु तिलक है, इसका मतलब क्या है? अगर आप अपने जीवन काल में अच्छे कार्य करेंगे, अच्छी राह पर चलेंगे, तो किसी भी काम में आपको अवश्य सफलता मिलेगी। आपको हराना आपके विरोधियों के लिए संभव नहीं होगा। इसके अलावा आप खूब लोकप्रियता हासिल करेंगे और अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से आपकी गिनती होगी।
बहुत अच्छा चिन्ह यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। मस्तिष्क रेखा की हमने बात कर ली, जीवन रेखा की बात कर ली, और ये रेखा करियर और धन की रेखा है, ये भी आगे चलकर अच्छी हो रही है। लेकिन यहाँ पे देखो नाड़ी रेखाएं भी है, आपको ये उलझन में, दुविधा में और कंफ्यूजन में भी डालती हैं। कई बार निर्णय लेने की ताकत को कमजोर करती हैं, ठीक है ना। और जिस प्रकार से आपका करियर और धन का मामला एक स्मूथ तरीके से चलना चाहिए, और जिस प्रकार से आपके कामों को बढ़ना चाहिए, जिस प्रकार से आपका स्वास्थ्य, आरोग्य और तंदुरुस्ती का मामला है, परिवार का मामला है, इसमें ये हल्की फुल्की अड़चने डालने की कोशिश करेंगे। तो मैं दिव्य योग ध्यान क्रिया और दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, जरूर करें तो इनका नेगेटिव प्रभाव खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो आपको जीवन में बेहतरीन स्थिति देखने को मिलेगी। धन कमाने की ललक बहुत अच्छी रहेगी और उसका आगे चलकर लाभ भी दिखाई दे रहा है, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रहा है। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी कमी रह सकती है। इस कमी को नेचुरल तरीके से पूरा करने के लिए यहाँ तक नाखून बढ़ाएं तो आपके लिए ये बहुत अच्छा रहेगा। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा रहेगी। एक ब्रांड बनकर उभरने की हमेशा इच्छा रहेगी और आगे चलकर इसका लाभ भी होगा। लेकिन यहाँ पे एक लाइन आ गई है, ये आपके काम ऐसे में होते होते रह सकते हैं, मानी 99% तक काम जा तो सकते हैं, लेकिन 100% में तब्दील होने में कठिनाइयाँ आ सकती हैं। तो दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करें। ये उंगली अगर देखा जाए तो इस उंगली से हल्की बड़ी है और इससे छोटी है, इसका मतलब है आपको यश की प्राप्ति जरूर होगी। निश्चित तौर पे आपको यश मिलेगा और आपकी जो आकांक्षाएं हैं उनकी जीवन में पूर्ति होगी। ये बहुत अच्छी चीज है। बहुत ज़्यादा कर्मशील व्यक्तित्व है, कर्म करने में कायरता नहीं रहेगी और ये पॉजिटिव गुण है आपके अंदर। धार्मिक भावनाएं भी बहुत अच्छी रहेंगी और ईश्वर में विश्वास बना रहेगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी रहेगा। शुक्र का पर्व देखें बहुत अच्छा है, घूमने फिरने के आगे चलकर शौकीन रहेंगे। और अभी अगर देखें तो शुक्र थोड़ा मानसिक चिंताएं दे रहा है। जो आप प्रयास कर रहे हैं, जो आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, उसका जो आउटपुट निकलना चाहिए वो हंड्रेड परसेंट नहीं निकल पा रहा है। प्रयासों में कहीं ना कहीं अड़चने आ रही हैं। सब कुछ होते हुए भी खुशियों में थोड़ी सी ये कमी देता है, सुख में कमी करता है। तो इसको दूर करने के लिए जो है, जो मैं दे रहा हूँ ना एक क्रिया जिसको दिव्य योग ध्यान क्रिया कहते हैं, वो जरूर करें। निम्न मंगल और उच्च मंगल बहुत अच्छे हैं, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। बृहस्पति भी बहुत अच्छा है आपका, आगे जाके आपको बड़ा लाभ होने वाला है, इसकी ओर ये इशारा कर रहा है। आगे चलकर आपकी पहचान बहुत बड़े-बड़े लोगों के साथ होगी और उसका लाभ भी आपको होगा। शनि आपका बहुत अच्छे स्तर में बैठा हुआ है। यहाँ पे दो रेखाएं हैं, इसका मतलब है आपको यश जरूर मिलेगा और संतान होंगी तो बुढ़ापे में संतान का बहुत अच्छा सुख मिलेगा और मल्टीपल प्रॉपर्टी का लाभ भी आपके जीवन में आगे चलकर दिखाई दे रहा है। छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी। जीवन में ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी, लग्जरी जिसको कहते हैं, इसकी ओर ये संकेत कर रहे हैं। चंद्रमा खराब है, इसके बारे में मैंने पहले ही बता दिया है। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और जो उपाय है वो विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको बड़ा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।